ओम ओम श्री सद्गुर्देव भगवान की जय जगरनाथ यात्रा पूरे बिश्व में पूरे भारत में जगरनाथ यात्रा बहुत ही प्रसिद्ध है जगरनाथ यात्रा का उद्धेश से क्या है और जगरनाथ यात्रा कप्षे प्रारंभ हुई जगरनाथ भगवान का मंदिर कितना पुराना है और जगरनाथ भगवान का मंदिर का निर्मान किसने कराया और जगरनाथ भगवान के मंदिर के प्रमुक्चमतकारों का चित्रण और जगरनाथ भगवान के मंदिर में किनकी किनकी प्रतिमा लगी हुई है और जगरनाथ भगवान की रथ यात्रा क्यों उड़े भारत वर्ष में धूम धाम से मनाई जाती है जगरनाथ मंदिर जो भगवान का है वो उड़ीसा में इस्थित है समुद्र के किनारे उसकी ध्वजा हवा के विक्रीद दिसा में क्यों लहरती है इन तमाम प्रस्णों का हम लोग आज के भगवत चर्चा में जानेंगे प्रतेक वर्ष असार महीना के दुतिया के दिन पूरे देश में जगरनाथ यात्रा जगरनाथ भगवान का कहीं कहीं मेला भी लगता है और ऐसी मान्यता है लोगों की भावना है कि भगवान जगरनाथ का रत का रस्टी खीचने से सवभाग्य बढ़ता है दुरभाग्य नश्ट होता है इसलिए आप देखेंगे कि अपार जन समूह लगता है कि भक्तों का एक शमुद्र उमड़ा हुआ है एक तरब जा रहा है कितनी भावना है पूरे भारत में इस्वर के प्रती भगवान के प्रती अगर पूरी दुनिया में इस्वर के प्रती आस्था का सबसे बड़ा देश देखना है तो आप भारत में आईए भारत में लोग भगवान पर प्रमात्मा पर इस्वर पर बड़ा विश्वास रखते हैं ऐसा समझते हैं कि हर कार्य इस्वर की ही क्रिपा से हो रहा है मनुष्य अपने आपको निमिक्त समझता है और भगवान जगरनात भी जो कृष्ण भगवान के ही अंस है भगवान कृष्ण करते हैं निमिक्तम मात्र भव भव्य साचिन तुम अर्जुन निमिक्त मात्र भर रहो करता धरता तो मैं हूँ आप बंगाल में जाओ भगवान से कृष्ण की खू भ़ब भक्ति होती है उडिशा में जाओ भगवान जगरनात को भी कृष्ट भगवान का ही स्वरूप माना जाता है तो भगवान जगरनात बलभद्र और सुभद्रा जी उनकी बहन है सबसे पहले और सुभद्रा अर्जुन की पतनी भी है और मन्यों की मा भी है तो हम सब लोग सबसे पहले ये जाने कि आखिर में ये जगरनाथ मंदिर जो है ये कब और किस ने बनवाया ये आज से लगभक 332 वर्ष पुराना ये जगरनाथ भगवान का मंदिर है जिसको कलिंग राजा अनंत वर्मन चंडो गंग देव ने बनवाया आरंभ किया लेकिन इसको मूल रूप में ओडिशा के सासत अनंग भीम देव ने पूर्ण कराया और भगवान जगरनाथ की जो प्रतिमा होती है वो लकडी के काठ की बनती है लकडी की कलाकारी अगर आपको देखना है तो उस चेत्रों में बहुत ज़ादा है तो भगवान की भी जो मूर्ति है जिसमें जगरनाथ भगवान जिन्हें कृष्ण भगवान का ही अंस माना जाता है और बलभद्र मतलब बलदाव और शुभद्रा तीन लोगों की ये मू मूर्तियां उनमें बनाई जाती है और तीनों भगवान की जो मूर्ति है वो काठ की होती है और हर बारह वर्ष पर मूर्तियां बदल दी जाती है इसलिए कि कहीं खंडित नो हो जाए और हमारा जो भारत देश है या मूर्ति पूजक नहीं बलकि चरित्र पूजक है भगव श्रीक्रिष्ण के अनंत रूप हैं भगवान कहते हैं दस्वे अध्याय में कि अर्जुन इस संसार में मैं पूरे जगत को अपने एक अंस में इस्थित कर वैठा भगवान कृष्ण को प्रमात्मा की शंग्या दी गई आप ऐसा मत समझें कि सब भगवान अलग अलग हैं सब भगवान एक ही हैं उस भगवत्ता को जो भी प्राप्त कर लिया भजन चिंतन ध्यान पूजन करके वो भगवान हो गया भगवान मतलब भग माने प्रकृति वान माने ड्राइबर तो इसलिए जगर नाथ जो इस जग माने संसार संसार के जो नाथ हैं अब संसार माने सिर्फ भारत ही नहीं होता है संसार माने पूरा बिश्व होता है और संसार माने सिर्फ पूरा बिश्व ही नहीं बल्कि ये तीनों लोक होता है संसार में सब समाहिए तो जगर्द के नाथ जो इस संसार के नाथ हैं वो प्रमात्मा हैं इन्हें कोई इस्वर कहा कोई खुदा कहा कोई गौट कहा कोई पीर कहा कोई प्रेगंबर कहा कोई वाहे गुरू कहा नाम चाहे इनका आप जो भी दे दो लेकिन ये हैं जगर्नाथ और रथे आत्रा क्यों खीची जाती है वर्स में एक बार इसके पीछे भी मान्यता है और हमारी सारी मान्यताएं जो हम सनातनियों की हैं हम भक्तों की हैं वो बड़ी भावना पुर्ण है और इन मान्यताओं के पीछे एक ही उद्देश्य है कि हमारा मन किसी न किसी बहाने से इस्वर चिंतन भगवत चिंतन में लगा ले अब उस एरिया के भी जितने भगवान के वर्स भर एक जगरनाथ आत्रा पूर्ण होई दूसरी आत्रा के लिए तैयारी चालू पहिया बनाना रस्ती बनाना मिंटेंस से रखना किसी न किसी बहाने भगवान में ही मन लगा हुआ है जए जगरनाथ में मन लगा हुआ है तो ये सारी आत्राओं का, सारे तिर्थों का, सारे पुजापाठों का, सब का ये कहीं मतलब है तो इसलिए मान्यताएं, परंपराएं बड़ी ही ज्यानवर्धक हैं भारत की और इसके पीछे बहुत ही चारित्रिक उद्देश से है तो सुबद्रा जी को मार्केट भूमने का, मतलब सहर भूमने का अपना देखने का मन हुआ तो बलभद्र जी से उन्होंने इच्छा जाहिर की बलदाओ से तो भगवान जगरनाथ यानि कृष्ण भगवान बलदाओ सुबद्रा जी रत पर सवार हुए जैसे कि आज तमाम गरीब हो, अमीर हो, कोई भी हो, सब को घूमने का मन करता है, इच्छा करता है तो भ्रमड करते हैं तो उसी तरह भगवान को भी इच्छा हुआ उनकी बहन को तो वहां से निकले और अपने मौसी के घर होते हुए और फिर भगवान अपने अस्थान को आ गए ऐसी मानेता है, और उसी दिन से फिर भगवान को अपना नगर एरिया घूमने का मन किया, तो भक्तों ने एक परंपरा बना लिया, कि हम वर्स में एक बार भगवान को घूमाएंगे, और इसी बहाने जो लोग मंदिर नहीं जा पा रहे हैं, वो लोग भी दर्सन करेंगे, और वैसे तो भगवान तो सरवत्र हैं, जैसे हवा, पानी, ऑक्सीजन, सरवत्र है, उसी तरह भगवान भी सरवत्र हैं, हर व्यापक सरवत्र, शमाना, प्रेम्त, प्रगठ हो ही मैं जाना, लेकिन भक्तों का अपना-पना एक भ भाव से हम लोगों ने भगवान को पुकारा, उसी भाव से भगवान आकर के दर्शन दियो, पूरी भागवत आप पढ़लें, पूरी गीता पढ़लें, पूरा बेद पुरान पढ़लें, सब में यहीं दर्शाया गया है कि किसी न किसी भक्त के भाव पर खुस होकर के नाराय ने दर्शन दिया तो उसी दिन से परंपरा चल गए एक मान्यता और है जो बैज्ञानिकों को भी हैरान करती है कि अब जैसे हवा इस तरफ बह रही है तो कोई भी जंडा कोई भी पता का इसी तरफ बहेगा लेकिन नहीं हवा अगर समुद्र की इस तरफ बह रही है तो ध्वजा इस तरफ बहेगा ये चमतकार नहीं तो क्या है ये कहीं ने कहीं से प्रकृत का इश्वर का प्रमात्मा का चमतकार ही तो है लोग छोटे-छोटे चमतकार देखने जाते हैं इतना बड़ा चमतकार है जब समुद्र हवा चलता था तो लोग करते हैं कि भगवान को आराम करने में डिश्टर्ब होता था तो हनुवान जी ने क्या नाम है ऐसा कर दिया कि ध्वजा जिस तरफ हवा चलेगी उस तरफ उल्टा चलेगा फड़ नहीं होगा तो भगवान को क्या नाम है सोने में दिक्कत नहीं होगी हवा का रुख है हनुवान जी ने बदल दिया आज भी ऐसी मान्यता है कि हवाई जहाज या कोई पच्छी मंदिर के उपर से नहीं गुजर सकता है नहीं गुजरता है तो ये कहीं न कहीं से सनातन धर्म के विश्वास को बढ़ाने वाली चीजें हैं और जगत के नाथ हैं प्रमात्मा भगवान श्री कृष्ण भगवान अगर आपको समझना है कि भगवान श्री कृष्ण किस तरह से जगत के नाथ हैं तो और जुन विराट रूप देखा और समझ गया कि भगवान कृष्ण ही जगत के नाथ हैं और कहने लगा कि प्रभू त्वमादी देवह पुरुशह पुरान तो जब आप गीता पढ़ेंगे कहीं कहीं से बारहमाद्याय से बारहमाद्याय तक आप अश्पष्ट पढ़ लें तो आपको पता चल जाएगा कि कृष्ण भगवान नहीं जग के नाथ हैं और इस मंदिर पर 17 बार आक्रमड हुए वैसे तो भारत के जितने भी मंदिर हैं सब पर मुगलों का आक्रमड हुआ भारती संस्कृति को नष्ट करने का भरफूर प्रयास किया गया उसी क्रम में इस मंदिर पर भी सत्रह बार आक्रमण हुए कुछ वर्षो तक मुर्ति भी अंदर मंदिर में नहीं थी लेकिन काग्या यदा यदा हिधर्मश्यक लानी भवर्ति भारत अब्युत्थानम अधर्मश्यत दात्मानम शिजाम्यं परित्रानाय साधू नाम बिनाय भगवान इश्वर्त जो भी निगेटिव सकती है वो मानसिक हो चाहे बाहरी हो उसका आवस्य नाज करते हैं और अपने मौजूद होने का भगवान आभास कराते हैं जब-जब मनुष्य यह समझने की भूल कर बैठता है यह को हमदूतियो नास्ति तब भगवान वहां अपनी मौजूदगी दर्ज कराते हैं मैं तो केवल निमिक्त मात्र जितनी चाभी भरी राम ने उतना चड़े खिरवना तो जग के नाथ प्रमात्मा हैं भगवान हैं और भगवान की जो रशी खीचेगा भगवान हम सबकी रशी खीच रहे हैं भगवान हम सबकी गाड़ी खीच रहे हैं लेकिन जब भगवान का मन कर दिया तो भक्त ने कहा नहीं प्रभू, जब मैं चलता हूँ, आपकी भक्ती करता हूँ, तो आप अपना हाथ रख देते हो, तो कम से कम ये सेवा है, वर्स में एक बार प्रभू आपकी मेरा सीखिचूंगा, आपकी सेवा करने का मौका मिलेगा, जब भगवान चाते तो हजारों पूल एक मिनट में बन जाता, लेकिन बानरों से भगवान ने रशी खिचूआई वहीं, पत्थर मंगवाया, सेवा करवाई, तो इसलिए प्रभू की सेवा है, वर्स में एक बार बड़े भाव से भक्त लोग करते हैं, तो आप लोग खू ओम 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 जबते रहना है, रसी खिचते रहना है, फिर वो आपकी रसी भगवान खिचेंगे, और कल्यान हो जाएगा, बोल ये स्री सद्गुर्देव भगवान की जय, बोलो जै सी आराम, जै जै सी आराम, स्री क्रेष्ण गोबिंद, हारे मुदारे, हे नात नारायन वासुदेवा, बोल्ये स्री सद्गुर्दे भगवान की जय,